हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं बनाऊंगी मिक्स वेज, मतलब मिक्स सब्जियां। मैं इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी, पर इसमें स्वाद जो है वो शादियों में बनने वाले मिक्स वेज के जैसे रहेगा। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, ये रेसिपी आपको बहुत ही अच्छी लगेगी।
मिक्स वेज बनाने के लिए हमने कुछ सब्जियां ली हैं, जिसमें है गाजर, शिमला मिर्च, आलू, गोभी और हरे मटर।
इसके बाद मैंने लिया है दो बारीक कटे टमाटर, सात आठ काजू और दो बारीक कटी हुई बड़ी प्याज। इसके बाद हमें सारी सब्जियों को फ्राई कर लेना है। सबसे पहले हम गाजर और आलू फ्राई करेंगे। जब ये 50 परसेंट पक जाए तब इसे निकाल लेना है। देखिए इस तरीके से पकाना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इसके बाद गोभी फ्राई कर लेना है, इसको भी 50 परसेंट ही पकाना है। अगर आप चाहें तो सारी सब्जियां एक साथ फ्राई कर सकते हैं। मैं सारी सब्जी अलग-अलग फ्राई कर रही हूँ। गोभी को दो तीन मिनट फ्राई करने के बाद अब हम इसमें शिमला मिर्च डालकर फ्राई करेंगे। शिमला मिर्च बहुत जल्दी पक जाती है, इसलिए हमें इसे बाद में डालकर फ्राई करना है। एक बात का और ध्यान रखना है कि गोभी हमें थोड़ी बड़ी-बड़ी काटना है। शिमला मिर्च और गोभी फ्राई हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेंगे। सबसे आखिरी में मटर फ्राई करना है। मटर को हमें ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना है, इसे सिर्फ एक या दो मिनट फ्राई करके तुरंत निकाल लेना है। सारी सब्जियां फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसे मैरिनेट करेंगे, जिसके लिए मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर और नमक टेस्ट के अनुसार डालकर हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम उसी कढ़ाई में सब्ज़ी बनाएंगे, जिसके लिए हमने तेल को कम कर दिया है। तेल हमें यहाँ ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, दो तेज़ पत्ता, दो तीन काली मिर्च और दो तीन लौंग। इसको एक मिनट पकाने के बाद हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हमें इसमें टमाटर डालना है। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को दो तीन मिनट पकाने के बाद हम इसमें काजू डालेंगे। इसको भी हम एक दो मिनट पका लेंगे।
अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेना है। नमक टेस्ट के अनुसार आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर और इसको अच्छे से पाँच मिनट तक पका लेना है। मसाला अच्छे से पकाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने से मसाला बहुत अच्छे से पक जाता है और जलता नहीं है। अब हम इसको अच्छे तरीके से चार से पाँच मिनट पका लेंगे। मसाले को अच्छे से पकाने के बाद हम इसमें अब डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, कस्तूरी मेथी, अदरक के लच्छे थोड़े से और सब्ज़ी मसाला और इसको एक दो मिनट चलाएँगे। सबसे आखिरी में हम इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम मसाले का पेस्ट बनाएँगे, जिसके लिए हम आधे मसाले को मिक्सर में पीस लेंगे। अगर इसमें खड़ा मसाला है तो इसको आप निकाल दीजिएगा, खड़े मसाले से टेस्ट अच्छा नहीं होता है। खड़ा मसाला मिक्सर में नहीं पीसना है। मसाले का पेस्ट तैयार करने के बाद इसको बचे हुए मसाले में डालकर चार से पाँच मिनट अच्छे से पकाना है। मसाला अच्छे से पकाने के बाद अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया डालेंगे और इसके बाद इसमें मैरिनेट की हुई सारी सब्ज़ियाँ डालेंगे। इसमें जो एक्स्ट्रा तेल बचा हुआ है उसको हम सब्ज़ी में नहीं डालेंगे, जिससे सब्ज़ी ज़्यादा ऑयली नहीं होगी। अब हम इसको अच्छे से चलाकर पाँच से दस मिनट धीमी आंच पर पकाएँगे। आखिरी में इसमें पनीर डालकर इसको अच्छे से मिक्स करके इसको भी तीन से चार मिनट पका लेना है। बस बनकर तैयार है आज की रेसिपी। ये बहुत ही सरल और आसान है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिए। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिए।